कुछ दिनों पहले जब ये गमला मेरा बंदरों ने गिरा के तोड़ा तो बहुत गुस्सा आया बंदरों के ऊपर, क्योंकि इसमें लगी थी मेरी अंगूर की बेल और टूटने के बाद जाहिर है कि मुझे एक नया गमला लाना पड़ा और उस अंगूर की बेल को शिफ्ट करना पड़ा। पर आज इस गमले को देखने के बाद लगा कि बंदरों ने अच्छा किया, एक नया आइडिया निकल के आया। अगर बंदर ये गमला नहीं तोड़ते तो कभी भी ये आइडिया निकल के नहीं आता। अंगूर की बेल को तो मैंने इस नए गमले में शिफ्ट कर दिया, साथ ही साथ इसमें कुछ टर्टल वाइन भी साथ में लगी थी और उसको मैंने यूं ही छोड़ दिया था और मैंने इस नारियल की रस्सी से गमले को बांध के रख दिया। पर आती जाती गमला थोड़ा सा भद्दा लग रहा था, मुंह चिढ़ाता हुआ सा नज़र आता था। तो आज करते हैं बहुत कुछ नया। नमस्कार, Jugaadu Besty पर आज का जुगाड़ देखने के बाद आप पता नहीं क्या सोचेंगे और शायद यही कहेंगे कि ये तो सच में बहुत ज़्यादा बड़ी वाली कबाड़ी निकली। यहाँ पर देखिए गमला बहुत बुरी हालत में टूटा है, तो यहाँ पर मैं लगा रही हूँ ब्राउन कलर का टेप। और वैसे भी गमला मेरा इतना पुराना है, शायद पंद्रह साल का पुराना गमला होगा। बहुत पहले इसमें मैंने अपना एलोवेरा लगा के रखा था। तो आपको अगर इतना गमला टूटा नहीं है तो ये सब करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मैं अपने गमले को थोड़ा सा सपोर्ट देने के लिए ये कर रही हूँ। जब तक मैं टेप लपेटती हूँ तब तक आप ये काम करिए। जल्दी से वीडियो को लाइक दे दीजिए और अगर वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो चैनल का हिस्सा बनिए, घंटी बजाइए, साथ ही साथ ऑल का बटन दबाइए और अगर चाहती हैं तो सभी अपने नियर्स और डियर्स को शेयर भी कर दीजिए वीडियो को। यहाँ पर देखिए टेप मैंने अच्छी तरह से लगा दिया और जैसा कि पीछे बताया ये सारा का सारा खर्चा आपका बच जाएगा अगर आपका इतनी बुरी कंडीशन में नहीं होगा। साथ ही साथ टेप लगाने के बाद यहाँ पर देखिए नारियल की रस्सी से मैंने कस के इस गमले को बांध दिया, सब कुछ इसलिए कि जैसे मेरे गमले की हालत वैसा मुझे सपोर्ट देना पड़ेगा। अब यहाँ पर देखिए भाई क्या लिया मैंने, ये जो हेडफोन आपके घर में अगर आप नहीं तो आपके बच्चे ज़रूर इस्तेमाल करते होंगे, तो उसी का कवर है। <laughs> तीन चार महीना पहले लगभग बेटे ने मंगाया था और इसका कवर मैंने रख दिया था, कुछ इसी तरह का सोच के रखा था कि कुछ तो करूँगी और तब से यूं ही पड़ा था, कुछ करने का मौका नहीं मिला, पर आज मौका मिल गया इस टूटे हुए गमले के बहाने से। इसमें मैं कर रही हूँ अपना ब्लैक कलर का स्प्रे पेंट। आपके पास जो भी पेंट है वो कर सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं कि आप स्प्रे खरीदें। आपके पास नॉर्मल सा डिब्बी वाला अगर ऑयल पेंट पड़ा है तो ब्रश की मदद से कर लीजिए। मेरा चूँकि स्प्रे पेंट है जल्दी सूख गया तो जल्दी मेरा काम हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए, आप इसका ढांचा देखिए, आपको भी समझ आ रहा होगा कि सब कुछ इसमें रेडीमेड बना हुआ सा नज़र आ रहा है। ये दो आँखें, मुंह, सब कुछ ऐसे एक मुखौटा सा पहले से ही नज़र आ रहा है, तो कुछ करना ही नहीं है। आँखों को मैं देना चाहती हूँ अपना लाल रंग, चूँकि ब्लैक कलर का पेंट पहले कर दिया तो लाल रंग चढ़ने में थोड़ा सा टाइम लग रहा था, तो थोड़ा सा मोटी मोटी परत यहाँ पर लगाऊंगी मैं और सूखने के लिए रख दूंगी, है ना। आंखें हो गई और अब यहाँ पर ये हिस्सा इसका मुंह के जैसा दिख रहा है, है ना, इसको मैं काट रही हूँ बीच से, इसलिए कि जिससे इसका मुंह खुल सके। और इसका मुंह खुलना बहुत ज़रूरी है, क्यों, इसका पता तो आपको आगे ही चलेगा। थोड़ा सा यहाँ पर भी मैं भर देती हूँ लाल रंग, और ये रंग आप अपनी पसंद के हिसाब से भर सकते हैं। मुझे लग रहा है कि लाल रंग यहाँ पर ज़्यादा खूबसूरत लगेगा तो लाल रंग मैंने भर दिया। और पेंट वही अपना ऑयल पेंट, इनेमल पेंट्स, आप चाहें तो यहाँ पर एक्रेलिक भी कर सकते हैं, पर चूँकि पानी में अगर रखना है आपको, खुली जगह पे रखना है, तो वहाँ पर ये ऑयल पेंट हमारे ज़्यादा बेहतर रहते हैं, ज़्यादा टिकाऊ होते हैं, इसलिए थोड़ा सा मैंने वाइट का आ, डॉट्स रख दिए आँखों पे, जिससे कि थोड़ा सा आँखों का लुक अच्छा लगे। अब यहाँ पर इस हिस्से में मैं इसके लिए दांत बनाना चाहती थी वाइट कलर के पेंट से, पर नहीं, दांत बनाने से पहले ही मेरे हाथ रुक गए, क्योंकि दिमाग में एक छोटा सा खुराफात आ गया। और खुराफात क्या था, मैं दौड़ के गई, अपना टूटा हुआ क्लच लेके आई, हेयर क्लच। मेरी सारी बहनें बालों में लगाती होंगी तो कोई ना कोई टूटा ज़रूर पड़ा होगा, और इसी तरह के मेरे पास भी पड़ा था। पता नहीं कहाँ से अचानक आइडिया आया और मैं दौड़ के अपना ये लेके आई। अब इस क्लच को मुझे इसमें फंसाना है, तो छोटे-छोटे मैं करूँगी होल, और इसको मैं बनाऊंगी अपना मूवेबल, जहाँ पर मैं चाहूँ तो ये मूव कर सके। इसके लिए मैं पतले तार से, देखिए इस तरह से मैंने इधर से तार डाला और अंदर की साइड से इसको कस दूंगी। ग्लूगन से बिल्कुल नहीं चिपकाना, अगर ग्लूगन से चिपका दिया तो फिक्स हो जाएगा, हमारा मूवेबल नहीं रहेगा, है ना। <laughs> कितना बिंदास आइडिया। अब थोड़ी सी ली मैंने नारियल की रस्सी, छोटे-छोटे मैंने काटे टुकड़े, और टुकड़ों की लंबाई आप अपनी मर्ज़ी के हिसाब से रख सकते हैं। अब देखिए कोई भी रस्सी होती है ना, तो दो टुकड़ों को ऐंठ के बनाई जाती है, तो यहाँ पर भी दो सेपरेट टुकड़े लगे हुए हैं रस्सी में, तो दोनों को हमें अलग-अलग करना है, तो इसकी गांठ खोलनी है। बस यूं यूं हम घुमाते चले जाएंगे, इसकी गांठें खुलती चली जाएंगी और एक रस्सी के हो जाएंगे दो टुकड़े। और साथ ही साथ ये जो रस्सी होगी ना, तो बहुत खूबसूरत दिखेगी जब इसकी आप गांठें खोलेंगे। ये देखिए सारों को मैंने एक साथ किया और यहाँ पर सुतली की मदद से मैं सारों को बांध लेती हूँ एक साथ, कुछ इस तरीके से। किस लिए? क्योंकि इसके बाल भी तो बनाने हैं ना, जब तक बाल नहीं बनाएंगे तो गेटअप नहीं आएगा। यहाँ पर भी प्लास्टिक में छोटे-छोटे दो होल बनाए, सुतली डाली अंदर, और अब ये खूबसूरत सा मुखौटा हो गया हमारा तैयार। चूँकि स्क्वायर शेप में है तो आप चाहें तो इसको अपना ओवल शेप में कर सकते हैं, राउंड शेप में कर सकते हैं, जैसा चाहें। थोड़ा सा कैंची से मैंने काट दिया और बस अपने उसी टूटे गमले के ऊपर बांध दिया। बांधने का तरीका आप सभी को पता है, जो रस्सी से मैंने ये सारे बांधे थे सुतली से, वही सुतली मैंने गमले के आसपास बांध दी। थोड़ा सा और इसको मजबूत बनाने के लिए कि तेज़ हवा में, आंधी में हमारा ये मास्क, मुखौटा, हमारे राक्षस का मुंह कहीं न जाए, इसके लिए क्या किया मैंने, और इसको मजबूती देने के लिए मैंने क्या किया कि पतले पतले तार से देखिए साइड में भी मैंने इसको बांध दिया, ये देखिए, है ना। थोड़ा सा इसको स्ट्रेच करके यहाँ पर पतले तार की मदद से मैंने बांध दिया। अब कितनी भी आंधी तूफान कुछ भी आए, हमारा मुखौटा कहीं नहीं जाएगा, राक्षस का मुंह यहीं टिका रहेगा इसी गमले के साथ। तो था ना कितना खूबसूरत आइडिया, और ऐसा आइडिया जो शायद आपने कभी नहीं सोचा होगा। और देखिए जो इस गमले में टर्टल वाइन लगी थी उसको मैंने निकाला इसके मुंह के अंदर से, थोड़ी सी नीचे से भी है पर थोड़ी सी मैंने निकाल दी इसके मुंह के अंदर से। अब आज देखिए सुबह सुबह आज बारिश हो गई और इस मुखौटे पे कोई बारिश का असर नहीं होगा। हाँ, बाल थोड़े से गीले हो जाएंगे पर कोई बात नहीं, बहुत जल्द सूख जाएंगे। आपके पास टर्टल वाइन नहीं है तो आप मनी प्लांट की भी एक दो लड़ियाँ मैंने लगा के दिखाई हैं। कोई भी आप पौधा लगा दीजिए जो नीचे की तरफ हैंग करेगा वो सारे पौधे इसमें लग सकते हैं, है ना। ज़रूरी नहीं कि आपके पास टर्टल वाइन हो, नहीं है तो आपके पास जो पौधा है वो लगा सकते हैं। अब ये जो हमने इसके दांत बनाए ना, ये देखिए <laughs> जिधर मर्जी हो उधर मोड़िए। अब नीचे से आप गमले से टर्टल वाइन ऊपर नहीं लाना चाहते हैं तो उसके लिए भी एक और दूसरा आइडिया है। छोटी सी मैंने अपनी पानी की बोतल में टर्टल वाइन अलग से लगाया और ये बोतल आप इस तरह से अंदर डाल सकते हैं। एक बार पानी डाला, दो तीन दिन तक पानी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, वैसे भी सामने से डाल सकते हैं। कम पानी में भी ये पौधा चलेगा, तो बहुत ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं। आप चाहें तो कुछ इस तरह से भी इसको रख सकते हैं। तो यहाँ पर सारी बेकार चीज़ों से बना हुआ एक घुंघराले बालों वाला राक्षस आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और हाँ, जाते जाते चैनल का हिस्सा बन के ही जाइएगा, जिससे कि अगला जुगाड़ देखने आप सभी दोबारा आ सकें Jugaadu Besty पर। जल्दी मिलूंगी किसी अगले जुगाड़ के साथ, तब तक के लिए thank you.